जहें दोस्तों नमस्कार आप सभी लोगों को तो भैया कॉलेज मिलने के बाद जब श्टूडेंट जब दोस्त आते हैं मिलने तो बड़ी खुशी होती है आज हम बात करेंगे अपने एसारभी बैच के स्टूडेंट प्रभात से और इनकी जानेंगे कि कॉलेज मिलने के पह 458 458 से इस बार आपके नंबर जो है 606 काफी लंबा उच्छाल है यह नंबर का तो अखेर इस बार का पेपर भी थोड़ा था नंबर आ सकते थे और पिछली बार 458 आपके नंबर थे तो यार 459 पे मुझे याद है कि 459 पे दोस्तों को कॉलेज मिल गया था पिछली बार के ट कैसे सम्हाला और 606 तक का पूरा सफर बताईए कि इन बीच में किस किस ने आपकी मदद की कैसे अपने आपको सम्हाला और सबसे ज्यादा आपके लिए हलफुल क्या रहा बताईएगा सर्फ 458 पे कॉलेज तो नहीं मिला था 459 कट ओफ था तो उस समय यही था कि एक नंबर से रहे गया थोड़े दिन तक यह रहा गम कि एक नंबर से रहे गया लेकिन फिर यही था कि डॉक्टर तो बनना ही है तो फिर से जुटना पड़ेगा मैनत करने के लिए और पिछले य आपको सर्फ फुल लेंथ में यही होता था कि खाली टेस्ट दे रहे हैं एनलेसिस उतने अच्छे से नहीं हो पाता था एसार भी बैच में इतने सारे टेस्ट दी है हर दिन एक टेस्क उसका अलग लेवल कॉन्फिडेंस आपको यहां तक पहुंचाया तो क्या कहना चाहें अगर कभी टी मोटिवेट हो तो परिशान मत हो सर का वीडियो को लो देख लो मोटिवेशन अपने आप आप आजाएगा तो प्रभात ने जैसे 458 से 606 का स्कूर किया कैटेगरी में जिस पार कॉलेज भी इनको एलाउट हो गया साजया पूर मुझे लगता है इस्टेट से आपको और अच्छा कॉलेज मिल जाएगा मुझे लगता जिस्वेम मिल सकता है पॉसिमिल्टी है उसके मिल लेगी तो प्रभात बहुत-बहुत मुबारक बाद आपको की कॉलेज मिलने जा रहा है और निडाइड की तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट आपके लिए बहुत मिलेगा परिशान नहीं होना है निडाइड के साथ जुड़े रहना है थोड़े बहुत नंबर से अगर रहे गए हैं तो जैसे प्रभात ने अपने आपको संभाला और फिर से तयार होके लड़े और फाइनली कॉलेज में पहुंच रहे हैं वैसे आप भी पहुंच सकते है कॉमेंट बाक्स में कोई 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 होगी जरूर बताईएगा फिर मिलते नेक्स वीडियो में जाए जाए